दोस्तों बात करें तो मोबाइल फोन्स का यूज आप सब लोग करते हो और मोबाइल फोन के अंदर अलग अलग टाइप के sensors देखने को मिलते हैं, लेकिन किसी मोबाइल फोन में कम होते हैं, किसी मोबाइल में थोड़े ज्यादा होते हैं और कई बार लोगों को पता नहीं रहता कि कौन से सेंसर का काम क्या है। तो आज इस वीडियो में ये पता लगाते हैं कि कौन से सेंसर आपको क्या यूज करते हुए देखने को मिलने वाले। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब कर लो। काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है और मैं देख रहा हूँ ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट अब लोग हो गए हैं जो कि वीडियो को देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो प्लीज यार सब्सक्राइब टू द चैनल. लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जो मोस्ट कॉमन सेंसर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वो है Accelerometer. Accelerometer का फायदा बेनिफिट यहाँ पे ये कि फोन का जो ओरिएंटेशन है वो बता सकता है कि पोर्ट्रेट में, लैंडस्केप में कि आपने किस एंगल पे पकड़ रखा है। आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो, आपने उसे लैंडस्केप मोड में कर दिया तो वहां पे जो वीडियो रहेगा ऑटोमेटिकली फुल स्क्रीन अडेप्ट कर लेगा। ये जो चीजें यहाँ पे Accelerometer से की जाती है कि फोन ऊपर रखा है, नीचे रखा है, उल्टा रखा है, सीधा रखा है, ये चीज Accelerometer से पता पाना काफी ज्यादा आसान रहती है और लगभग मेजोरिटी सभी स्मार्टफोन्स में Accelerometer आता है। लेकिन एक जो चीज Accelerometer में नहीं बता सकता वो होता है रोटेशन की, और Accelerometer का जो प्रिसीजन रहता है वो इतना खास नहीं रहता, इसलिए कई बार जो Accelerometer वाले गेम्स रहते हैं ना उसके अंदर आपको थोड़ा सा ज्यादा टिल्ट वगैरह करना पड़ता है, तभी वो कार होती है ना आपकी लेफ्ट राइट मूव करती है। लेकिन इसका जो एक एडवांस वर्जन होता है वो होता है इंपॉर्टेंट Gyroscope, और Gyroscope देखा तो Accelerometer से ज्यादा अच्छे प्रिसीजन के साथ आता है, साथ ही साथ जो रोटेशन होता है वो भी अच्छे तरीके से ख्याल रखता है। और सबसे अच्छी चीज ये है कि Gyroscope होने से जो सेंसिटिविटी और जो मूवमेंट और जो ओरिएंटेशन होता है ना फोन का वो अच्छे तरीके से एनालाइज कर सकता है। तो बेसिकली बेनिफिट यहाँ पे Gyroscope का है कि अगर आप गेमिंग वगैरह कर रहे हो, कई बार गूगल मैप्स के अंदर एआर वाले जो फीचर्स होते हैं या फिर पोकेमॉन को खेल रहे हो वहां पे जायरो का काफी अच्छे तरीके से यूज होता है। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, पबजी के अंदर भी या फिर कहूँ बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया के अंदर भी जायरो की सेंसिटिविटी का यहाँ पे अच्छे से यूज होता है। तो डेफिनेटली गेम खेलने वाले हो तो जायरो एक इंपॉर्टेंट चीज रहती है। लेकिन अच्छी चीज है कि दस हजार के ऊपर के ऑलमोस्ट सभी फोन्स के अंदर आज के समय में आपको जायरो देखने को मिल रहा है। और जायरो के बाद हम अगले सेंसर के ऊपर बढ़े तो यहाँ पे होता है Magnetometer, यानी कि ऑब्वियसली मैग्नेटिक सेंसर जो कि आपकी डायरेक्शन बताता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट कौन सा डायरेक्शन होता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि मैग्नेटो सेंसर का जो फायदे रहते हैं वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है। एग्जैक्टली बात की जाए तो कंपास वाली एप्लीकेशन डालिए तो उससे आप डायरेक्शन पता लगा सकते हैं, लेकिन मेन बेनिफिट इसका आता है गूगल मैप्स के अंदर, जहां पे आपको नेविगेशन के लिए इसकी जरूरत पड़ती है। जनरली गूगल मैप्स जो रहता है वो GPS के ऊपर अलाइन करता है, लेकिन Magnetometer का फायदा रहता है कि एग्जैक्टली डायरेक्शन वगैरह पता चल जाता है। और किसी किसी फोन में जिसमें Magnetometer नहीं होता तो उसमें बस डायरेक्शन बता पाने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, लेकिन ओवरऑल जो ट्रैकिंग वगैरह होती है वो सही तरीके से काम करती है। तो मैग्नेटिक मीटर एक इंपॉर्टेंट सेंसर है, लेकिन ऐसा कोई बिल्कुल ही मस्ट have sensor यहाँ पे नहीं हो जाता, इसलिए कुछ कुछ फोन्स के अंदर कंपनी यहाँ पे इसे स्किप कर देती है, पता नहीं शायद पैसे बचाने के लिए। लेकिन अगर होता है तो ऑब्वियसली नेविगेशन में थोड़ी सी एक्स्ट्रा हेल्प मिल जाएगी डायरेक्शन वगैरह टर्न वगैरह लेने के अंदर, लेकिन ये सारी चीजें नॉर्मल यहाँ पे काम करती रहेंगी अगर फोन के अंदर GPS को अच्छे से इंप्लीमेंट किया तो। और अगर मैं GPS के बारे में बात कर रहा था तो एग्जैक्टली बात बताने वालों, GPS के लिए भी स्पेशली सेंसर होता है, GPS के लिए अलग होता है, ग्लोनस के लिए अलग होता है, और इंडिया का जो नेविक होता है ना इसके लिए भी थोड़ा डिफरेंट होता है, क्योंकि अंदर से ट्यूनिंग वगैरह थोड़ी की जाती है। और ये बिल्कुल एक हार्डवेयर लेवल का फीचर होता है, जिसका मतलब यह है कि आप सॉफ्टवेयर से इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। और GPS का मेन बेनिफिट यहाँ पे रहता है कि ऑटोमेटिकली जो सैटेलाइट्स है उनसे कम्युनिकेट करके आपकी जो लोकेशन है वो बताता है। और आप अगर इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हो और ऑफलाइन भी डेटा सेव कर रखा है अपने मैप्स वगैरह का, तो भी आप नेविगेशन का यहाँ पे फायदा उठा सकते हो। ये काफी अच्छा फीचर है यहाँ पे। लेकिन इसके साथ एक इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे ये कि यहाँ पे आज के समय में आपको नेविक भी देखने को मिल रहा है और उसके लिए आपके फोन के अंदर डेडिकेटेड हार्डवेयर होना जरूरी है और उसके बाद ही आप नेविक का फायदा उठा सकते हो। और इंडिया का जो नाविक है उसकी एक्यूरेसी यहाँ पे GPS से भी ज्यादा है और ओवरऑल जो बेटर प्रिसीजन लोकेशन होती है ना वो आपको यहाँ नाविक में भी देखने को मिलते हैं। तो डेफिनेटली देखा तो यह भी काफी इंपॉर्टेंट सेंसर हो जाता है। और इसी के साथ ही मोबाइल फोन में काफी इंपॉर्टेंट सेंसर होता है जिसको शायद लोग इतना ज्यादा नजरअंदाज कर देते हैं, वो है proximity sensor. Proximity sensor exactly बताता है कि आपने फोन को अपने कान के ऊपर रखा है तो स्क्रीन उसका ऑफ हो जाओ, जैसे कान से कॉल से हटाओ तो ऑटोमेटिकली स्क्रीन ऑन हो जाए। किसी किसी फोन के अंदर इसकी क्वालिटी या कैलिब्रेशन इतना बेकार होता है कि ऑटोमेटिकली जो फोन होता है ना कॉल करते समय चालू बंद चालू बंद होता रहता है। ये तब प्रॉब्लम आती है जब यहाँ पे कैलिब्रेशन ढंग से किया नहीं जाता। और इसको इंप्लीमेंट करने का बेसिक कंसेप्ट ये है कि एक एमिट करेगी एक इंफ्रारेड रेस को और उसके बाद पता लगाएगा कि उसके ऊपर कुछ है तो डेफिनेटली वहां पे स्क्रीन को ब्लैक कर देना और अगर कुछ नहीं है तो स्क्रीन को चालू रखना है। ये टेक्नोलॉजी थोड़ी सी आसान है इंप्लीमेंट करना, यहाँ तक कि इसको डिस्प्ले के पीछे भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है। इसलिए काफी सारे फोन जो कि पॉपअप कैमरा वगैरह के साथ आते थे वहां पे Proximity Sensor को इस तरीके से यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया था। और ऐसे ही Proximity Sensor के साथ साथ यहाँ पे एक और चीज को भी इंप्लीमेंट किया जाता है जो कि है Ambient Light Sensor. आज के समय में यहाँ पे कंपनियां प्रमोट करती है 360 डिग्री Ambient Light Sensor. वो कुछ नहीं होता, वहां पे आगे और पीछे दोनों जगह Ambient Light Sensor को इंप्लीमेंट किया जाता है, जिसका बेनिफिट ये रहता है कि आसपास की इन्वायरमेंट और स्क्रीन के सामने जो लाइट आ रही है उसका पता लगाएगा और उसके हिसाब से जो ब्राइटनेस होती है वो एडजस्ट करेगा। किसी किसी फोन के अंदर यहाँ पे थोड़ी बहुत कलर कैलिब्रेशन वगैरह भी कर देते हैं, यानी कि आसपास में किस टोन की किस टाइप की लाइट है ये भी पता लगा सकता है और उसके हिसाब से डिस्प्ले वगैरह को एडजस्ट वगैरह कर सकता है। तो हाँ, इस तरीके से भी काम किया जाता है। लेकिन Ambient Light Sensor भी एक अच्छी चीज है जिसे आज के समय में ऑटोमेटिक ब्राइटनेस सेंसर भी कहते हैं यहाँ पे। और ऐसे ही मोबाइल फोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको पता ही होगा, आजकल आपको ऑप्टिकल बेस देखने को मिलता है अंडर डिस्प्ले के लिए, और एक कैपेसिटिव फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है जिसे पावर बटन के अंदर या फिर फोन के पीछे इंप्लीमेंट किया जाता है। तो ये भी एक अच्छा सेंसर है। अल्ट्रासोनिक वाला भी देखने को मिलता है, लेकिन उसका जो यूज केस है वो काफी ज्यादा लिमिटेड है। मेजोरिटी फोन जिनके अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल रहा है ना, उसमें ऑप्टिकल वाले यूज किया जाता है। और ऐसे ही आज के समय में Pedometer भी देखने को मिलता है। ये भी एक इंटरेस्टिंग सेंसर है। जनरली Pedometer का फायदा ये रहता है कि आप कितने स्टेप्स चले। काफी सारे मोबाइल फोन्स के अंदर से बिल्ट इन किया जाता है, लेकिन मैक्सिमम जितने भी फिटनेस ट्रैकर आपको देखने को मिलते हैं उसके अंदर ये रहता है। और Pedometer का ही यूज करके स्पेशल एल्गोरिदम्स और फॉर्मूला को लगा के ये भी पता लगाते हैं कि एग्जैक्टली आपने कितनी कैलोरीज बर्न करी। तो देखा तो हेल्थ एंड फिटनेस के लिए one of the most basic sensor यहाँ पे Pedometer हो जाता है। और इसके साथ एक NFC भी देखा जाए तो वो भी एक तरह से सेंसर ही है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन।
देखा तो NFC का देखा तो यूज इंडिया में इतना ज्यादा होता नहीं, इसलिए काफी सारी कंपनीज अपने फोन के अंदर इसे स्किप कर देती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कोई फोन ग्लोबली लॉन्च हो रहा है, वो अगर रीब्रांड होकर कुछ करके इंडिया में ला रहे हैं तो उस फोन में NFC रहने देते हैं। और NFC का बेनिफिट ही रहता है, NFC टैग्स वगैरह से उसे पेयर कर सकते हो, कोई ब्लूटूथ ईयरफोन है या कोई पेयरिंग वगैरह करनी, कोई शेयरिंग वगैरह करनी है तो छोटे मोटे इन सब काम के लिए आ जाता है। सबसे बेसिक काम तो है कि अपने पास कोई NFC वाला ब्लूटूथ ईयरफोन है उसके साथ पेयर करना तो एक टैप में काम हो जाता है। वहां पे बस थोड़ी सी जो सहूलियत होती है वो मिल जाती है, लेकिन फिर भी इतना ज्यादा कोई ब्रॉड यूज केस नहीं है यहाँ पे NFC का। और ऐसे ही देखा जाए तो काफी सारे प्रीमियम फोन्स में मैंने एक काफी स्पेशल सेंसर देखा जिसके बारे में आपको पता नहीं होगा, वो है Barometer. ये पिक्सल के अंदर और आईफोन के अंदर देखा है। जनरली Barometer ये काम करता है कि एयर का जो प्रेशर है वो कितना है और आप कितनी ऊंचाई पर हो ये भी पता लगा सकता है, ये आपके फोन्स के अंदर ये सेंसर हो तो, यानी कि ऑल्टीट्यूड कितना है वो। देखा जाए तो इसका जो यूज है वो वेदर एप्लीकेशन और लोकेशन बेसिस पे किया जाता है, लेकिन इसका कोई खास ऐसे कोई यूज नहीं, इसलिए मेजोरिटी फोन्स में देखने को नहीं मिलता। हालांकि पिक्सल और आईफोन में से देखा गया है, लेकिन फिर भी मैंने कोई ऐसी ऐप नहीं देखी जो स्पेसिफिकली इस सेंसर का यहाँ पे यूज करती हो। और ऐसे ही देखा है तो आज से कुछ समय पहले मोबाइल में आपको Heart Rate Sensor देखने को मिलता था। जनरली देखा तो सैमसंग के फोन के अंदर था, फिर सैमसंग वालों ने इसे रिमूव कर दिया क्योंकि इसको इंप्लीमेंट करना काफी आसान था कि यहाँ पे आपको एक एलईडी लाइट चाहिए और एक ऑप्टिकल सेंसर चाहिए जिसपे आप उंगली रख के हार्ट रेट को मॉनिटर कर सकते हो। अब इसका जो इंप्लीमेंटेशन है, कुछ ऐप्स होती जो मेन कैमरा का यूज करके कर सकती है, यानी कि फोन के कैमरा को एक्सेस करेंगे, एलईडी फ्लैश और फोन कैमरा दोनों के ऊपर आपको उंगली रखनी है और उसके बाद से आपकी बॉडी का जो हार्ट रेट है वो मॉनिटर किया जा सकता है। वेल ऑब्वियसली चीज इतनी ज्यादा एक्यूरेट नहीं होती जितने ज्यादा दूसरे हार्ट रेट मॉनिटरिंग के सिस्टम्स होते हैं, लेकिन फिर भी कैजुअल लेवल पर अगर हेल्थ चेक वगैरह करनी हो तो आप कर सकते हो, और इस सेंसर अगर नहीं भी हो तो भी कैमरा का यूज करके ये चीज करना पॉसिबल है। और ऐसे ही काफी स्पेशल सेंसर जो मेरे को सिर्फ एक ही फोन में देखने को मिला ना, वो है Geiger Counter. यानी कि शार्प कंपनी का एक फोन आता है जिसकी स्पेशलिटी है कि वो रेडिएशन लेवल पता लगा सकता है, और अभी सिर्फ एक ही फोन ऐसा देखा है जो रेडिएशन लेवल वाला जो सेंसर होता है उस फोन के अंदर देखने को मिलता है। तो यार ये भी एक सेंसर है। इसके साथ ही बात की जाए तो काफी सारे दूसरे टाइप के सेंसर देखने को मिले। जैसे बात करें Iris Scanning की, एक जमाने में सैमसंग के फोन के अंदर Iris Scanning आती थी जिससे आपकी आंखों का जो आयरिस होता है वो उसे स्कैन करके स्टोर करता था और फोन को अनलॉक करने में हेल्प करता था। काफी ज्यादा टीडियस प्रोसेस था, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, इसलिए इस चीज को रिमूव कर दिया। और अभी वो नॉर्मल जो फ्रंट कैमरे से जो फेस अनलॉक होता है उसके ऊपर आ गए। और फेस अनलॉक से बात करें तो फेस आईडी के यहाँ पे आईफोन के अंदर आपको फेस आईडी या फिर फेस अनलॉक के डेडिकेटेड सेंसर देखने को मिलते हैं। इसका यूज किया गया था कि आप किसी भी आदमी की फोटो सामने रख के फोन को अनलॉक नहीं कर सकते। मेजोरिटी Android phone जिनमें आपको फेस अनलॉक देखने को मिलता है उसके अंदर इस चीज से बेवकूफ बन सकता है Android phone, लेकिन आईफोन में चीज काम नहीं करती। और देखा जाए तो आईफोन को देख के यहाँ पे काफी सारी दूसरी कंपनीज ने भी इसी चीज को इंप्लीमेंट किया था। जैसे बात करें पोको की, लेजेंडरी पोको F1 था ना, उसके अंदर भी आप लोग को मालूम है कि फेस अनलॉक के डेडिकेटेड sensors देखने को मिलते थे, जैसे काफी तक आपको आईफोन में देखने को मिलते हैं, है ना, काफी कमाल की बात। और ऐसे ही कुछ sensors को इंप्लीमेंट किया जाता है IR बेस्ड सेंसर को, जिसका यूज करके आप हैंड जेस्चर वगैरह से कंट्रोल कर सकते हैं। LG वगैरह के कुछ फोन्स आए थे जिसके अंदर एग्जैक्टली क्या कि फोन को आपको टच करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हैंड जेस्चर से आप इस चीज़ को इंप्लीमेंट कर सकते थे। सैमसंग ने इसको इंप्लीमेंट किया था, एलजी ने इसे इंप्लीमेंट किया था, सेम I R based sensors को ही यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जा रहा था। और देखा जाए तो गूगल इसे एक लेवल लेके अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज करके प्रोजेक्ट सोली को इंप्लीमेंट किया था। तो देखा तो कंसेप्ट काफी इंटरेस्टिंग था, लेकिन ज्यादा अपनी आग पकड़ नहीं पाया और मार्केट में इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाया। तो देखा जाए तो ये कुछ sensors थे जो आपको जनरली मोबाइल फोन्स पे देखने को मिलते हैं। कुछ तो बहुत ही ज्यादा कॉमन होते हैं और कुछ काफी ज्यादा रेयर होते हैं और कुछ तो काफी ज्यादा लिमिटेड होते हैं। सबके बारे में इस वीडियो में बात करने की कोशिश करी। उम्मीद है कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक करो, दोस्तों से शेयर करो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करो, subscribe to the channel. Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन में। Good bye.